तो दोस्तों गुड मॉर्निंग स्वागत है आपका एक और नई वीडियो के साथ और आज जेट है तीन जुलाई सुमवार टाइम अभी हो रहा है दस बच के 15-20 मिनट हो रहे हैं अभी और सारा काम करके मैं दुबारा से बैठ गई हूँ अपनी सीट पे रोज की तरह काम करने के लिए तो आज मैंने सोचा है कि मैं एक क्राफ्ट और जो कल के ड्रॉइंग बची वी थी वो कंप्लीट करूंगी तो चलो शुरू करते हैं तो सबसे पहले क्राफ्ट बनाने के लिए आपके पास जो भी कलर हैं आप वो कलर ले लो वाटर कलर और एक प्लेन पेपर ले ले लेना है तो इस टेप को अब हम बीचों बीच में लगाएंगे मतलब की पेपर के बीचों बीच में ये टेप लगानी है ऐसे करके तो टेप तो मैंने यहाँ पे लगा दी है तो जो कलर आपको सबसे ज़्यादा पसंद है जैसे कि मैं अभी यहाँ पे यूज़ करूंगी ये वाला रेड कलर तो ये मैंने यहाँ पे खोल दिया है और अब इसको ऐसे करना ही कि आपको इसको अपने पूरे हाथ पे लगाना है जैसे मैं लगा रही हूँ अभी ओ जो आपका हाथ है आपको इसको ऐसे नाप के अच्छे से ताकि यह अच्छे से प्रिंट हो जाए मेरे हाथ का प्रिंट आगया है अब और अब हम इस तरफ भी ऐसे ही करेंगे पर पहले हम इसको सूखने देंगे क्योंकि अगर हमारा हाथ इदर उदर लगेगा तो यह पूरा जो वाइट पेपर है यह कहीं पे भी घराब हो सकता है तो इसलिए पहले इसको सूखने देना है अपने दोस्त के साथ बना रहे हैं किसी के भी साथ बना रहे हैं तो उसका दूसरे हाथ पर ऐसे उसके हाथ में ऐसे ही कलर लगा के आपको सेम प्रोसेस दुबारा से करनी है पर वो ऐसे करनी है कि जो आपका ये वाला अंगूठा है वो ऐसे आए सूख ग्या है तो इसकी टेप निकालेंगे दर से बीट से जो हमने टेप लगाई थी वो टेप निकाल देंगे अब टेप निकालने के बाद यह कुछ ऐसा दिख रहा है तो अब इसमें हम लिखना सुरू करेंगे तो अब black scale से और इसकेल से हम इसको ऐसे कर देंगे बनाके और अब इसके उपर ऐसे लाइन कर देंगे और बनके अब ये कुछ ऐसा लग रहा है अभी बज़रे हैं शाम के च्छे और मैं छत पे आ रखी हूँ और अभी मिलकोष शाम की सबजी के लिए कठल काटना है तो चलो पहले कठल को काट लेते हैं उसके बाद वीडियो शूट करेंगे अज इतनी जादा गर्मी थी बहुत गर्मी हो रही थी आज मैं कठल काटके उपर ही ले आई हूँ छत पे क्योंकि नीचे तो बहुत बहुत जादा गर्मी हो रही है नीचे तो आप खाने की तयारी करेंगे नीचे जाके और आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं कल आपसे नई वीडियो के साथ तब तक के लिए बबाई गुड नाइट टेक कियर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक करें शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि आपको वीडियो कैसी लग रही है तब तक के लिए बबाई